इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Gemrich Nasal Spray postmenopausal महिलाओं में ऑस्टियोपोरोसिस के इलाज में इस्तेमाल की जाने वाली दवा है। यह हड्डियों को मजबूत बनाता है और फ्रैक्चर के जोखिम को कम करता है। इसका इस्तेमाल पैगेट्स रोग से जुड़े हड्डी के दर्द के लिए भी किया जा सकता है। Gemrich Nasal Spray का इस्तेमाल आपके डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही किया जाना चाहिए। आमतौर पर इसका इस्तेमाल करने से पहले आपको अपने नाक को हल्के से ब्लो करना चाहिए। इसके बाद एक नॉस्ट्रल में दवा डालते समय दूसरे को बंद रखें तथा तेजी से खींचें ताकि दवा नाक में गहराई तक चली जाए। फिर यही प्रक्रिया दूसरी नाक में दोहराएं। इसे अधिक प्रभावी बनाने के लिए आपको इस दवा के इलाज के दौरान कैल्शियम और विटामिन डी के पर्याप्त सप्लीमेंट लेने चाहिए। इस दवा के सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में शामिल हैं नाक बहना, नाक में ब्लीडिंग, पीठ दर्द, जोड़ों का दर्द, सिर दर्द और खुजली, जलन और बेचैनी जैसे अन्य नाक के लक्षण। यह आमतौर पर हल्का होता है, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं तो आपके डॉक्टर उन्हें रोकने या कम करने के तरीकों का सुझाव दे सकते हैं। अगर आपको हृदय, किडनी या लिवर संबंधी कोई समस्या है तो इस दवा को लेने से पहले डॉक्टर को बताएं ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि यह दवा आपके लिए सुरक्षित है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को दवा लेने से पहले अपने डॉक्टरों से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।